बिहार की राजधानी पटना में makhana mahotsav 2024 का उद्घाटन शनिवार को राज्य के कृषि Mantri Mangal Pandey ने किया। पटना के बापू सभागार में आयोजित होने वाले दो दिन के महोत्सव का उद्देश्य राज्य में मखाना किसानों की स्थिति में सुधार करना और उन्हें समृद्ध बनाना है।
makhana mahotsav के आयोजन का मूल मकसद ये है कि जो मखाना की खेती बिहार में होती है, इसकी ख्याति और बढ़े, जो हमारे किसान हैं उनकी रुचि और बढ़े, जो बिहार की सरकार उनके उत्पाद को बढ़ाने में और बाजार उपलब्ध कराने में मदद कर रही है, भंडारण करने में मदद कर रही है, उसकी जानकारी उनको मिले और कुल मिला के हमारे किसान समृद्ध हों। इसी मकसद से ये makhana mahotsav का आयोजन किया गया है।
महोत्सव में किसानों ने अपनी मखाने की फसल को दिखाया और सरकार से इसके लिए अलग मार्केट बनाने की मांग की।
जिस तरह makhana मिथिलांचल और ख़ास करके बिहार से विलुप्त हो करके अदर स्टेट में जा रहा था, वो आज सरकार द्वारा और मेरे वैज्ञानिकों द्वारा और जितने भी पदाधिकारी हैं उनके द्वारा जो पहल किया गया, जो आज खेतों में makhana होता है और लगभग makhana आज से दस दिन पहले लगभग तीस हज़ार रुपया क्विंटल था सिर्फ बीज का दाम, और लगभग पचास हज़ार रुपया क्विंटल था makhana का दाम। अब दस दिन में कुछ न कुछ रेट नीचा हुआ है।
makhana में बहुत अच्छा है, जैसे दूसरे की कृषि उत्पादक है उससे लाख गुना इसमें ज़्यादा आमदनी है, मेहनत भी ज़्यादा है और हम लोग उसको लगाते भी हैं, उसको फैक्ट्री अपना अपना से तैयार भी करते हैं। लेकिन थोड़ा बहुत व्यापार का कमी है हम लोग में, बेचने के लिए हम लोग का दहों दिस बौखना पड़ता है। उसके लिए हम लोग अनुरोध करते हैं सरकार से कि हर मार्केट में सरकार अपना मार्केट दे। हम लोग का बेचना बेचने में बहुत दिक्कत होती है।
makhana व्यापारियों का मानना है कि इस तरह की कोशिशों से किसानों और व्यापारियों के बीच सरकारी नीतियों के बारे में जागरूकता बढ़ेगी।
देखिए, इसमें अवेयरनेस तो बढ़ेगी थोड़ी। अभी स्केल इसका महोत्सव का थोड़ा और बड़ा होना चाहिए। इसके बारे में हमको इन्फॉर्मेशन बहुत ही हाल फिलहाल में मिली, थोड़ा और पहले मिलती तो थोड़े शायद और तैयारी से आते लोग। और हम तो खैर क्योंकि इस ट्रेड से जुड़े हैं तो हम पहुंच गए। बाकी बहुत सारे लोग हैं इतने शॉर्ट नोटिस पे प्लान करके नहीं आ पाए, क्योंकि वहाँ तक अभी इसका पहुँचा नहीं है कि ये इतना बड़ा महोत्सव यहाँ हो रहा है।
पिछले साल बिहार के प्रसिद्ध मिथिला makhana यानी फॉक्स नट को जीआई टैग मिलने के बाद से व्यापार में तेजी आई है। व्यापारियों को उम्मीद है कि ऐसा ही सहयोग मिलने से मखाने का कारोबार और बढ़ जाएगा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।